हेलो फेंट्स में हूँ दिपंकर आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारा क्रियेटिव दिपू चैनल पे तो फिर से आगया नया वीडियो नया ट्रॉपिक लेके तो फिर आज बनाएंगे एक मिजिकल एलेडी सर्किट तो एक सर्किट बहुत ही आसाने तरह किसे घर पे आप बना सकते हो तो चले फेंट वीडियो को स्टार्ट करते हैं वीडियो को स्टार्ट करने के पहले है मेरा एक छोटा सा रिक्यूस्ट है जिन जी लोगी नावी तक मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को कर लो फटा फट से सब्सक्राइब और पास में जो बेल के लिए हम लोग को जरूत होगा पहले जरूत होगा फ्रेंड्स एक BC547 टंजिस्टर और एक टंजिस्टर जरूत होगा जो है BC557 जरूत होगा फ्रेंड्स एक 1 के रेजिस्टर जिसका कलर कोड है ब्राउन ब्लाक रेड जरूत होगा एक 56 के रेजिस्टेंस जिसका कलर कोड है ग्रीन, ब्लू, और फ्रेंट जरुवत पर जाएगा ऐसा एक पुराना हेटफोन से निकला हूँ आप किसी भी हेटफोन पुराना हेटफोन से निकल के यूज कर सकते हो ठीक है और ये सर्कीट हमारा वार्क करते हैं 6 बोल्ट सप्लाई में आप यूज करना चाहते हो जो सर्कीट के साथ लगा होगे वह ये लिटी आपको जरत पर जाएगा ठीक है तो पहले देख लेते हैं टैंजिस्टर में बी छी fivester में देख सकतो ऐसे पकाल लोग धिक है टैंजिस्टर को तो जो राइड वाला सेट है एवाला है m-meter जो बीज वाला और वह वाला बैस और जो लेट साइट एवार collector सेम तरिके से एवे सेम है ठीक है A base, A emitter, A collector तो पहले के करेंगे friends देखो तो friends जो दोनों transistor है कुछ इस तरह से आपको लोग को करना होगा ठीक है देख सकते हो वह अच्छा तरीके से तो अभी क्या करना होगा friends देख सकते हो कि हमारा पास जो BC 547 वाला transistor है उसका जो collector वाला जो point है ठीक है उस point को हम soldering करेंगे BC 547 टेंजिस्टर का base point के साथ तो चलो उसको sort कर देते हैं फैले तो friends ऐसे sort कलने के बाद हमारा पास जो 56 के ohms का जो resistance है उसको soldering करने BC 547 का जो टेंजिस्टर है उस टेंजिस्टर का base point के साथ ठीक है तो चलो उसको soldering करते हैं तो इसको soldering करने के बाद हमारा पास जो one के register है इसको soldering करना है इस जो BC 557 का जो टेंजिस्टर है इसका जो collector वाला point है उसके साथ तो friends इस तरह से लगाने के बाद हमारा जो दोनों resistance का जो another वाला legpoint है मतलब यह जो दोनों point है इसको आपास में sort कर लेना है ठीक है तो चलो इसको sort कर देते हैं तो friends इस दोनों resistance को आपास में sort करने के बाद हमारा next camera में हमारा जो mic है इस mic का जो positive वाला side है उसको soldering करने इस जो BC 547 जो base वाला point है और 560 resist mu easy ratio के जो a वाला point है देख सकतो तो यह उप कर लगा लेना है और जो negative side है उसको लगाना है हमारा BC547 transistor का जो एम मेटर वाला point है उसमें छलो उसमें लगा देते हैं तो फ्रेंट्स इस माइक को लगाने के बाद हमारा जो LED है इस LED को अभी लगाना है इस सर्कीट में इस LED का जो पॉजिटिव बला साइड है उसको सोल्डरिंग करना है जो BC557 जो टैंजिस्टर है उसका जो एम्मीटर पॉइंट है उसमें और जो नेगेटिव साइड है उसको सोल्डरिंग करना है जो BC54 टैंजिस्टर है उसका एम्मीटर साइड में वाला पॉइंट है उसमें हम दे देंगे तो देख सेके तो जो इन्पूट और आउपूट हमारा कम्प्लिट हो चुका है तो चलो इस सर्कीट को चेक करते हैं तो चलो आपने वीडियो को अच्छे लेगा को लाइक कर देना और चैनल में नायों को चैनल को सिस्काइब करके जाना तो चलो आज के लिए इतना ही मिन्टेंड में जी रुपे तपले गुड़वा जाए है